ये जो एक्सपेक्टेशंस हैं, ये कहाँ से आती है, इसका रूट कॉज क्या है, अगर उसको हम समझ पाएं तो हम इसको मैनेज कर सकते हैं। एक्सपेक्टेशंस दो तरह की होती है, एक हमारी औरों से होती है, एक हमारी खुद से होती है। पहले शुरू करते हैं औरों से क्या होती है हमारी एक्सपेक्टेशंस और क्यों होती है। औरों से इसलिए होती है हमारी एक्सपेक्टेशंस क्योंकि हम कभी खुद को नहीं समझते हैं कि हम एक्चुअल में क्या हैं। हम सच नहीं बोलते हैं, हम सब झूठे हैं, बहुत झूठ बोलते हैं, औरों से भी और खुद से भी। जैसे हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं सामने वाले से कि वो जब मेरे साथ relationship में है तो वो किसी और के बारे में सोचे भी नहीं। क्या जब आप किसी के साथ relationship में होते हो आप किसी और के बारे में नहीं सोचते हो क्या? तो एक्सपेक्टेशन क्या होनी चाहिए? ये नहीं कि वो ऐसा सोचे ही नहीं, क्योंकि सोच पे जब आपके खुद के ही अपना कंट्रोल नहीं है तो उसकी सोच पर उसका कंट्रोल कैसे हो सकता है? अट्रैक्शन तो नॉर्मल है, उसमें क्या दिक्कत है? और कभी-कभी थोड़ा बहुत एग्रेसिव हो जाना भी नॉर्मल है, आपका भी सामने वाले का भी, तब उसमें क्या दिक्कत है? अगर आप सामने वाले से एक्सपेक्ट करो कि वो कभी एग्रेसिव ही नहीं होगा या नहीं होगी, गड़बड़ हो गई। उसका कभी मूड खराब ही नहीं होगा, गड़बड़ हो गई। मूड स्विंग्स ही नहीं होंगे। तो पहले खुद को समझ लो। If you understand yourself properly, अब आप सामने वाले को समझ सकते हो। Now you are in a position कि अब आप एक relationship में जा सकते हो, नहीं तो आपको relationship में नहीं जाना चाहिए। ये नहीं कि उससे फालतू के क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, क्या तुम्हारे दिमाग में और भी किसी के बारे में कोई थॉट आता है क्या? हाँ आता है। अगर ऐसे पागलों वाले क्वेश्चन पूछ रहे हो तो पागलों वाले जवाब ही मिलेंगे, झूठ के ऊपर क्वेश्चन पूछ रहे हो तो झूठे जवाब ही मिलेंगे। तो आपको पता होना चाहिए जो आपके अंदर होता है वही सब उसके अंदर भी होता है, वो कोई अलग प्राणी नहीं है। नंबर वन। तो एक्सपेक्टेशन क्या होनी चाहिए कि अगर कभी तुम्हारे लाइफ में कोई और आ जाए जो मेरे से बेटर है या तुम्हें लगता है कि उसके साथ में तुम्हारा बेटर फ्यूचर हो सकता है, तो मुझे बता देना, and you can move on whenever you want to. मेरी लाइफ में कभी कुछ ऐसा हो गया तो मैं तुम्हें बता दूंगी। ये रियलिस्टिक है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है। बट हम सब डरे हुए हैं अंदर से, अरे वो निकल जाएगा हाथ से, वो निकल जाएगी हाथ से। ये गड़बड़ हो गई है क्योंकि जितना आप उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हो, बिल्कुल ऐसा है हाथ में पानी को पकड़ने की कोशिश करना, वो निकल जाएगा। तो पकड़ने की कोशिश मत करो ना। तो relationship से अगर कुछ एक्सपेक्ट करना ही है ना, या जो भी आपका लाइफ पार्टनर है उससे अगर कुछ एक्सपेक्ट करना है, तो फ्रेंडशिप एक्सपेक्ट करो।